Verbal communication means शब्दों के माध्यम से Communication. डेफिनेशन, इसकी डेफिनेशन में हम देखते हैं verbal communication refers to the conveyance of messages using spoken language. Spoken language का इस्तेमाल करते हुए जब हम अपने मैसेज को कन्वे करते हैं तो उसे हम वर्बल Communication कहते हैं। Medium primarily oral. Verbal communication जो है मुख्य रूप से ये मौखिक होता है, बट आल्सो इंक्लूड्स रिटन, परंतु हम इसमें रिटन भी शामिल करते हैं when discussing the specific words chosen to convey a message. Message को कन्वे करने के लिए जब हम कुछ विशेष शब्दों का चयन करते हैं तो रिटन भी वर्बल Communication की कैटेगरी में आ जाता है। कंपोनेंट्स, पार्ट्स, सबसे मुख्य पार्ट्स जो इसमें वर्ड्स होते हैं, the basic units of language, क्योंकि शब्दों के माध्यम से हम कम्युनिकेट करते हैं तो Language, Language की जो बेसिक यूनिट्स शब्द होते हैं तो शब्दों की अहम भूमिका होती है। Tone, the pitch and modulation of the voice, जो हमारी वॉइस होती है, हमारी जो टोन है वो किस प्रकार से है, तो हम अपने पिच और उसको मॉड्यूलेट उसी ढंग से करते हैं, चाहे गुस्से से या प्यार से, जैसे भी बात करते हैं, तो इसकी भी काफ़ी भूमिका होती है। पेस, स्पीड, how fast और स्लो स्पीच is delivered, तो हमारी जो स्पीच है वो कितनी फास्ट या स्लो हमने डिलीवर की है, तो उसकी भी भूमिका होती है। वॉल्यूम, the loudness और सॉफ्टनेस ऑफ स्पीच, हमारी जो स्पीच है वो कितनी ऊँची आवाज़ में है, ये कितनी सॉफ्ट है, that also plays very important part. तो this way there are four major components of verbal communication. Channels, माध्यम, फेस टू फेस, आमने सामने हम भी, अ, वर्बल Communication का इस्तेमाल करते हैं, कई बार टेलीफोन के थ्रू करते हैं, वॉइस चैट करते हैं, ब्रॉडकास्ट करते हैं जैसे कि रेडियो या टीवी पे। तो इस तरीके से कोई भी माध्यम हो सकता है जिसमें हम शब्दों का इस्तेमाल करते हुए Communication करते हैं। Contextual factors, these can influence the interpretation of verbal messages. जो हमारे मैसेजेस होते हैं कई बार किसी कॉन्टेक्स्ट में उनकी अलग सिग्निफिकेंस होता है, मीनिंग होता है, जैसे कि कल्चरल बैकग्राउंड, अगर कल्चर, क्योंकि हर किसी की कल्चर अलग है, उसमें अलग परसेप्शंस हैं, विचार हैं, तो उस करके भी, अ, उसका मैटर करता है भी किस कॉन्टेक्स्ट में बात कही जा रही है। या सोशल नॉर्म्स या एटिकेट, जो शिष्टाचार होता है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। The relationship between the speakers, और जो स्पीकर्स के आपस में क्या रिलेशन है, that also matters. Feedback, in most verbal communication specially face to face, immediate feedback is possible.
कई वर्बल Communication में ख़ास तौर पे जब फेस टू फेस होता है तो ऑन the spot feedback संभव हो पाता है थ्रू एक्टिव लिसनिंग। जब एक्टिव लिसनिंग हो रही होती है या जिस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं या जो क्लैरिफिकेशंस ली जाती हैं तो उससे सारा फीडबैक ऑन the spot आ जाता है। बैरियर्स, कुछ इसमें बैरियर्स भी हैं, बाधाएँ हैं, जैसे Language डिफरेंसेस। कई लोगों की भाषा अलग-अलग होती है तो एक दूसरे की बात वो ढंग से नहीं समझ सकते, तो वर्बल Communication की ये अपने आप में लिमिटेशन है। जार्गन और टेक्निकल Language, कई बार हम कई ऐसे विशेष शब्दों का इस्तेमाल करते हैं जो आम व्यक्ति नहीं समझता, लेमैन नहीं समझता, जो स्पेशलिस्ट है उसी फील्ड में वो समझता है, तो इस करके भी कई बार समस्या आ जाती है, जो हम बात कन्वे करना चाहते हैं दूसरा व्यक्ति उस ढंग से नहीं समझ सकता। एम्बिगुइटीज़ इन स्पीच, कई शब्दों के एक से ज़्यादा अर्थ होते हैं, अनेक अर्थ होते हैं, तो उस कारण से भी कन्फ्यूजन पैदा हो जाता है। एक्सटर्नल नॉइस, और कई बार बाहर इधर उधर शोर शराबा हो रहा होता है, जो हम मैसेज कन्वे करना चाहते हैं तो वो उस ढंग से कन्वे नहीं हो पाता, तो इस एक्सटर्नल नॉइस की वजह से, डिस्टर्बेंस की वजह से भी, अ, प्रॉब्लम आती है। साइकोलॉजिकल बायसेस और प्रेजुडिसेस, कई बार हमारे धारणाएँ बनी होती हैं, हम अपने ढंग से सोचते हैं या कई बार हम पूर्वाग्रह बनाया होता है हमने किसी चीज़ के प्रति, तो उस कारण से भी मैसेज को उस स्पिरिट में नहीं समझ सकते जिस तरीके से स्पीकर उसको कन्वे करना चाहता है। इम्पोर्टेंस, इसकी इम्पोर्टेंस की अगर हम बात करें तो बिल्ड्स रिलेशनशिप्स, इससे रिलेशनशिप अच्छे बनते हैं। कन्वेज इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन शब्दों के माध्यम से कन्वे हो जाती है। परसुएजन एंड इन्फ्लुएंस, और अपने तरीके से, मतलब जैसे अपनी टोन, पिच, वॉल्यूम का इस्तेमाल करते हुए, शब्दों का चयन करते हुए, तो किसी को हम कन्विंस कर सकते हैं, उसको प्रभावित कर सकते हैं। एक्सप्रेस इमोशंस एंड फीलिंग्स, हम अपने इमोशंस को, फीलिंग्स को शब्दों के माध्यम से एक्सप्रेस कर सकते हैं। फैसिलिटेट्स डिसीजन मेकिंग, और डिसीजन मेकिंग में ये काफ़ी कारगर होता है verbal Communication। Skills for effective verbal Communication, जो इसके लिए इफेक्टिव होती हैं वो वाली स्किल्स जो हैं, एक तो एक्टिव लिसनिंग है, बड़े ध्यान से हमें सुनना पड़ता है तभी हम उसको रिस्पॉन्ड कर पाते हैं, फीडबैक दे पाते हैं। क्लैरिटी एंड कंसाइसनेस, और बात जब करते हैं वो बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए और, अ, संक्षिप्त में होनी चाहिए। एम्पैथी, एक दूसरे के प्रति हमदर्दी होनी चाहिए, तब हम ध्यान देंगे, ज़्यादा केयर करेंगे। अवॉइडिंग इंटरप्टिंग द स्पीकर, और इन, जो स्पीकर जो भी बात कह रहा है उसको हमें इंटरप्ट नहीं करना चाहिए, जब वो अपनी बात पूरी कर ले तभी हमें अपनी बात कहनी चाहिए। अप्रोप्रिएट यूज़ ऑफ साइलेंस, तो हमें साइलेंट रहना चाहिए जहाँ जहाँ जिस सिचुएशन में जैसे ज़रूरत होती है। इफेक्टिव यूज़ ऑफ क्वेश्चंस, और जो भी क्वेश्चंस हम पूछते हैं तो उसकी रेलेवेंस होनी चाहिए, उसी कॉन्टेक्स्ट में हमें पूछना चाहिए, तभी वो टॉक जो है फ्रूटफुल हो पाती है।
नॉन वर्बल क्यूज़ और वर्बल Communication को ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए कई संकेत नॉन वर्बल वाले भी हम यूज करते हैं। Although this focuses on verbal Communication, हालांकि हम वर्बल Communication की बात कर रहे हैं, it's worth noting that non verbal cues, non verbal जो संकेत हैं जैसे कि बॉडी लैंग्वेज, फेशियल एक्सप्रेशंस हो गए, play a significant role in complementing, emphasizing और समटाइम्स कंट्राडिक्टिंग वर्बल मैसेजेस। तो जो हम एम्फेसाइज करना चाहते हैं या कई बार किसी चीज़ को कंट्राडिक्ट, विरोध करना चाहते हैं या किसी बात को कंप्लीट करना चाहते हैं, तो वर्बल जो मैसेजेस होते हैं नॉन वर्बल के माध्यम से उनको और अच्छे ढंग से हम क्लियर कर सकते हैं। Improvement, like any skill, verbal Communication can be enhanced through practice, feedback and self awareness. तो इसको अच्छा किया जा सकता है जब हम अच्छी बार बार प्रैक्टिस करेंगे, फीडबैक लेंगे एंड सेल्फ अवेयरनेस, और हमें इस चीज़ का आभास होगा कि जो हम बात कह रहे हैं वो कितनी रेलेवेंट है, उसको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। Thank you.